हेलो दूस्तू, वेलकम बेक टू गेट अवडिट ट्वेंटिफो बल्यूड स्टर सानी देवल अपनी आने वाली फिल्म गदर टू को लेकर चर्चा में है लगातर प्रमुशन और इंटर्वियू के बीच गदर टू तारा सिंग उर्फ सानी देवल ने नेपुटिजम पर अपनी बात रखी है जिससे एक बर फिर सोशल मेडिया पर हाल चल मच गई है सानी देवल का कहना है कि अगर उनके पिता धर्मेंद्र अभिनेता नहीं होते तो शायद वो भी वही कर रहे होते जो उनके पिता ने किया साथ ही सानी देवल मानते है कि उनके पिता एक दिगज स्टार है इसलिए उन्हें अभिनेता बनने का मंच और आवसर मिला सानी देवल ने हलही में एक इंटर्वियू दिया जिसमें उन्होंने नेपोटिजम का मुद्दा उठाया सानी देवल ने अपने इंटर्वियू में कहा कि ये समझना जरूरी है कि एक परिवार में एक बच्चा अपने पीता का अनुसरन करता है सानी देवल ने ये भी कहा कि जो लोग निराश है उन्होंने नफरत और भाई भतिजाबाद फैलाया है इसमें गलत क्या है कि एक पीता अपने बेटे और बेटी के लिए कुछ करना चाहता है एक पीता अपने परिवार के लिए नहीं तो किसके लिए काम करता है सानी देवल ने ये भी कहा कि सवलता बेक्ति के अपने वेक्तितवस से आती है मेरे पीता एक बरे श्टार है लेकिन मैंने इंडेस्ट्री में अपनी पहचान खुद बनाई है हानाकि मैं अपने पीता की तरह नहीं हूँ लेकिन हाँ हम लागवाग एक जैसे हैं मेरे पीता मेरे अंदर घूस कर मुझे एक्टर नहीं बना सकते। मैं अपने बेटों को अभिनेता बनाने के लिए प्रवेश नहीं कर सकता। हाँ कठी नईया है लेकिन मैंने कठी नईयों के बारे में कभी नहीं सोचा। सानी देवल के ये बात कैसे लगी। कॉमेंट बक्स में ज़रूर लिखना और अगर सानी देवल को पसंद करते हैं तो एक लाक ज़रूर करना और चनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुरे रहना धन्यबाद